Hello students, you are watching Gajanand Academy's YouTube channel. Myself Randeep Singh, I am your maths teacher and आज हम डिस्कस करने वाले हैं चैप्टर नंबर वन सेट्स जो क्लास इलेवेंथ मैथमेटिक्स का है, उसमें हम Exercise 1.5 डिस्कस करेंगे और आज हम पढ़ेंगे उसका क्वेश्चन नंबर वन। एक एक करके वीडियोस हम डिलीवर करेंगे ताकि हम जो बच्चों को है डायरेक्टली जो भी क्वेश्चन में डाउट लगे वो प्लेलिस्ट में जाके चेकआउट कर ले। तो सबसे पहले देखते हैं क्या कह रहा है यहाँ पे आपसे। क्वेश्चन नंबर वन में कह रहा है यू एक यूनिवर्सल सेट है, ए एक सेट है, बी एक सेट है और यहाँ पे सी एक सेट है और आपको बहुत सारी चीजें इसमें फाइंड करने को दी है। जैसे कि सबसे पहले आपको पूछ रहा है ए का कॉम्प्लीमेंट निकाल के दिखाओ आप। ए का कॉम्प्लीमेंट का मतलब क्या है, ए के अलावा जो भी ए के except in set A that present in universal set, है ना, समझ में आया? मतलब कि ए के अलावा जो कुछ भी प्रेजेंट है यूनिवर्सल सेट में वो सब कुछ कॉम्प्लीमेंट ऑफ ए के अंदर आएगा। देखते हैं सेट ए में क्या है, वन टू थ्री फोर, तो वन टू थ्री फोर को छोड़ दो, इसके अलावा फाइव आ गया है, सिक्स आ गया है, सेवन आ गया है, एट और नाइन आ गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं अपन सेकंड की ओर। सेकंड में क्या कह रहा है आपसे, बी का कॉम्प्लीमेंट निकालो। वही चीज है, बी के अलावा जो भी यूनिवर्सल सेट में प्रेजेंट है, यानी कि वन है, टू नहीं है, थ्री है, फोर नहीं आएगा, फाइव आ जाएगा, सिक्स नहीं आएगा, सेवन आ जाएगा, एट नहीं आएगा और नाइन आ जाएगा। ये हो गया आपका बी का कॉम्प्लीमेंट। थर्ड देख लेते हैं हम, ए यूनियन सी का कॉम्प्लीमेंट। तो सबसे पहले तो ए यूनियन सी निकाल लेते हैं अपन। ए यूनियन सी क्या है, ए का और सी का यूनियन। तो ए में कौन आ रहा है भाई, वन आ रहा है, टू आ रहा है, थ्री आ रहा है, फोर आ रहा है, थ्री फोर तो आ गया, फाइव आ गया और सिक्स आ गया। ए यूनियन सी का अब हम निकाल लेते हैं कॉम्प्लीमेंट, यानी इनके अलावा जो भी यूनिवर्सल सेट में वो सब कुछ लिखना है आपको। तो वन टू थ्री फोर five six नहीं आएगा, सेवन एट और नाइन आएगा। ये हो गया आपका आंसर यहाँ तक, ठीक है। अगली स्लाइड में देखते हैं हम इसका फोर्थ वन क्या कह रहा है। फोर्थ वाला आपसे, फोर्थ कह रहा है आपसे ए यूनियन बी का कॉम्प्लीमेंट। तो सबसे पहले तो ए यूनियन बी निकालिए आप। कहाँ गया, ए और बी का यूनियन। ए और बी का यूनियन क्या है आपके लिए, ए और बी का यूनियन है वन टू थ्री फोर सिक्स और एट। अब इसका हम निकाल देते हैं कॉम्प्लीमेंट, ठीक है। इसका कॉम्प्लीमेंट क्या हो जाएगा, इनके अलावा यानी कि वन टू थ्री फोर नहीं आएगा, ये हम ले लेते हैं, फाइव आ गया है, सिक्स नहीं आएगा, सेवन आ जाएगा, एट नहीं आएगा और नाइन आ जाएगा। ये हो गया आपका फोर्थ वन कंप्लीट। आगे देखते हैं फिफ्थ और सिक्स दो और बचे हैं ना।
ओके, फिफ्थ क्या कह रहा है, फिफ्थ तो छोटा सा ही हो जाएगा। ए का कॉम्प्लीमेंट और उसका कॉम्प्लीमेंट किसके बराबर होता है, ए के बराबर होता है ना। प्रॉपर्टीज ऑफ कॉम्प्लीमेंट सेट देखा था हमने, वैसे हम फाइंड कर सकते हैं। ए का कॉम्प्लीमेंट का मतलब क्या है आपके पास, ए का कॉम्प्लीमेंट का मतलब है आपके लिए यहाँ, ये माउस को क्या हो जाता है यार बार बार। ए का कॉम्प्लीमेंट का मतलब है ए के अलावा जो भी इसमें बच गया है, ठीक है, उसका फिर से कॉम्प्लीमेंट करेंगे, यानी उसके अलावा जो ए में आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर क्या होना है इसका, ए ही आना है, वन टू थ्री और चलिए आगे देखते हैं हम लास्ट इसका पॉइंट बी माइनस सी का कॉम्प्लीमेंट। तो सबसे पहले तो बी माइनस सी कर लेते हैं। बी में से सी को माइनस, जो सी में है वो सब बी में से हटा दो। आ, सी में फोर है तो फोर हटा दो, सिक्स है तो सिक्स हटा दो, बस। तो क्या बच गया आपके पास, टू बच गया है और एट बच गया है। अब एक काम करते हैं, बी और सी का क्या कर ले लेते हैं कॉम्प्लीमेंट, यानी टू और एट के अलावा जो कुछ भी दिख रहा है आपको यूनिवर्सल सेट में वो सबको चूज कर लेंगे हम। हम ले लेंगे वन, टू नहीं लेंगे, थ्री ले लेंगे, फोर ले लेंगे, फाइव सिक्स सेवन भी आ जाएगा, है ना, एट नहीं आएगा, नाइन आ जाएगा। और देख लेना, अगर आप गलती से हो सकता है मुझसे कोई डिजिट लिखने में आ जाए तो थोड़ा सा देख लेना आप इस चीज़ को, बाकी मैं सही लिखने की कोशिश करूंगा सब कुछ, है ना। चलिए तो वन हो गया, थ्री हो गया, फोर फाइव सिक्स सेवन नाइन। चलिए तो यहाँ पे कंप्लीट हो गया है फर्स्ट क्वेश्चन के जो छह पार्ट है वो छह पार्ट हमने कंप्लीट कर लिए। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए थैंक यू, बाय।